Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज शुरू करेंगे एक्सरसाइज 14.4 से question number two. During the medical checkup of 35 students of a class, their weights were recorded as follows. किसी क्लास के 35 स्टूडेंट्स का मेडिकल चेकअप के दौरान उनका जो वेट आया उसको यहाँ पे दिखाया गया है। जैसे कि यहाँ वेट है केजी में और ये नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं। लेस देन 38, क्लास के अंदर 38 से कम वज़न के ज़ीरो बच्चे थे, यानी कोई बच्चा ऐसा नहीं था जिसका वज़न 38 से कम हो। लेस देन 40, 40 से कम वज़न वाले तीन बच्चे थे। लेस देन 42, 42 से कम वज़न वाले पाँच बच्चे थे। इसी तरह से यहाँ पे दे रखा है, लास्ट में है लेस देन 52, 52 से कम वज़न वाले 35 बच्चे हैं। अब क्लास में टोटल भी 35 ही बच्चे हैं। तो ये जो इधर आपको दे रखा है ना, ये क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी है। आगे क्वेश्चन कहता है draw a less than type ogive for the given data. इस डाटा से एक लेस देन टाइप ओजाइव बनाइए। Hence obtain the median weight from the graph, और फिर उस ओजाइव से वो जो ग्राफ बनेगा उससे मीडियन वेट फाइंड कीजिए and verify the result by using the formula, और फिर फॉर्मूले से भी मीडियन निकालिए और उसको वेरीफाई कीजिए जो आपका मीडियन ग्राफ पे आएगा। चलिए क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन जो आपने इस एक्सरसाइज का किया था उसमें यहाँ क्लास इंटरवल दिया था और फ्रीक्वेंसी दी हुई थी। क्लास इंटरवल को और फ्रीक्वेंसी को यूज करके हम इस तरह से लेस देन टाइप बनाते हैं। Less than type, less than इस तरह से लिखते हैं और फिर सी एफ निकलती है। लेकिन इस क्वेश्चन में डायरेक्ट ही इन्होंने लेस देन टाइप बना के और क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी भी दे रखी है। तो इसमें आपको कुछ नहीं करना, बस यहीं से देख देख कर आपको अपनी वैल्यूज प्लॉट कर लेनी है। लेस देन 38, 38 से कम ज़ीरो बच्चे हैं, लेस देन 40 तीन बच्चे हैं, लेस देन 42 पाँच बच्चे हैं। तो इस लेस देन 42 में ये पाँच बच्चे हैं, यानी कि इसमें पूरे वाले सारे आ गए हैं। ऐसी लेस देन 52 में 35, यानी सारे के सारे जो बच्चे हैं क्लास में वो 52 से कम वजन के ही हैं। तो ये क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी है और ग्राफ के ऊपर हम क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी को ही प्लॉट करते हैं। और यहाँ लेस देन का क्वेश्चन है तो ये जो नीचे लिखी हुई है मैंने, ये मेरी अपर लिमिट्स हैं, क्योंकि अपर लिमिट को ही हम इसके अंदर इंक्लूड करते हैं। यहाँ पे ये क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी है। ये जो चीज़ें मुझे यहाँ दिखानी है 38, 40, 42, ये मेरे एक्स एक्सिस पे आएंगी। ये है एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस है। यहाँ पे क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी को दिखाना है, तो यहाँ मैंने 10-10 का गैप ले लिया है, एक ब्लॉक को मैंने 10 के बराबर ले लिया। यहाँ पे नीचे जो स्केल मैंने लिया हुआ है वो एक बॉक्स को, एक ब्लॉक को 2 के बराबर लिया हुआ है। अब डायरेक्ट यहाँ से देख के वैल्यूज पुट करते हैं। लेस देन 38, 38 से कम कितने हैं? ज़ीरो।
तो एक्स पे 38 देखेंगे और वाई पे 0, तो ये तो बिल्कुल यहीं पे आएगा पॉइंट। ऐसे लेस देन 40, तो 40 देखेंगे हम एक्स पर और 40 से कम कितने हैं? 3, तो वाई पे 3 देखेंगे। तो यहाँ मैंने देखा 1 2 3, ये यहाँ पे आ रहा है 3। फिर लेस देन 40, 42, 42 से कम कितने हैं? 5 है, तो 42 से कम 5, यहाँ 5 आ गया। लेस देन 44, 44 से 9 कम है, तो 9 बच्चे ऐसे जो 44 से कम एज के, तो 10, 10 से एक छोटा वाला जो यूनिट है नीचे करेंगे तो ये 9 होगा। लेस देन 46 ये 14 है, 46 एक्स पे देखूंगा मैं और 14 देखूंगा मैं वाई एक्सिस पे, तो यहाँ पे आएगा। ये 10 है, ये 15 हुआ और एक कम 14। लेस देन 48 28, 48 से कम बच्चे हैं 28, तो 48 एक्स एक्सिस पे देखूंगा और 28 देखूंगा वाई एक्सिस पे, तो 30 से 2 नीचे यहाँ पे 48 और 20, ये 48 के और 28 के सामने ये पॉइंट आया। लेस देन 50 32 बच्चे हैं, तो 50 एक्स एक्सिस पे देखूंगा और यहाँ से चलूँगा मैं 32 तक, तो यहाँ 30 आ गया वाई एक्सिस पे, इसे 2 यूनिट ऊपर ये 32 आ गया। लेस देन 52 35 बच्चे हैं, तो एक्स पे मैं 52 देखूंगा और वाई एक्सिस पे देखूंगा 35, तो ये 30 है और यहाँ पे ये 35। ये मेरी वैल्यू पुटिंग हो गई है। अब इसको, ये जो पॉइंट्स आए हैं इनको फ्री हैंड मैं ऐसे ज्वाइन कर दूंगा। ये फ्री हैंड मैंने ऐसे ज्वाइन कर दिया। अब यहाँ से मुझे मीडियन निकालना है। मीडियन निकालने के लिए हम क्या करते हैं कि मीडियन हमको पता है कि जो टोटल नंबर होते हैं, टोटल नंबर इसके अंदर कितना है 35। 35 का हाफ, मीड का मतलब क्या होता है, बीच का, तो 35 का हाफ क्या हुआ 17.5। इस 17.5 को मैं अपने वाई एक्सिस पे देखूंगा कहाँ पे है, तो ये 10, ये 15, 16, 17 यहाँ पर है, ये, ये 17 हो गया। और यहाँ से x, इसको बिल्कुल x axis के पैरेलल एक मुझे लाइन खींचनी है। 17 यहाँ हुआ और ये पॉइंट यहाँ आया, यहाँ पे। और यहाँ से फिर x axis के बिल्कुल नीचे मुझे एक लाइन खींचनी है जो कि y axis के पैरेलल हो, ये यहाँ पर आ रहा है ऐसे।
अब एक्स एक्सिस पे ये वैल्यू कितनी आ रही है, देखिए यहाँ पर है ये 46 और यहाँ ये 48। 46 और 48 के बीच में होता है 47 और ये 47 से भी कम है, थोड़ा सा इधर है, तो मैं इसको 46.5 मान सकता हूँ क्योंकि इससे थोड़ा कम है ना, थोड़ा सा ही फर्क है। तो 46.5 यहाँ से मेरा मीडियन आ रहा है। अब ये तो निकाल दिया मैंने ऑजिव बना के मीडियन। अब इस मीडियन को मुझे कंफर्म करना है फॉर्मूले से, तो फॉर्मूले से अब मीडियन निकालते हैं। देखिए फॉर्मूला, सबसे पहले फॉर्मूला देखें मीडियन का। मीडियन का फॉर्मूला होता है L N upon two minus C F upon में एफ इंटू में हाइट। अब मीडियन निकालने के लिए आपको लोअर लिमिट चाहिए। लोअर लिमिट मिलती है क्लास इंटरवल से। क्लास इंटरवल यहाँ पे है नहीं, आपको फ्रीक्वेंसी भी चाहिए, फ्रीक्वेंसी भी नहीं है यहाँ पे। तो सबसे पहले हम इस इंफॉर्मेशन से क्लास इंटरवल बनाएंगे। अब क्लास इंटरवल पे आप ध्यान देना, देखिए लेस देन 38, लेस देन 40, लेस देन 42, यहाँ पे सब में दो दो का हमको डिफरेंस रखना है। तो पहले वाले को तो मैं इसी तरह से लिख देता हूँ, यहाँ मैं ज़ीरो भी लिख सकता हूँ वैसे, या 36 भी लिख सकता हूँ, मैं कुछ भी लिख सकता हूँ, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगले वालों में मेरा जो गैप है वो बराबर रहेगा। तो 38 से 40 वाले यहाँ पे आएंगे, 40 से 42 वाले यहाँ पे आएंगे, क्योंकि ये जो है ये मेरी अपर लिमिट है, ये मेरे को अपर लिमिट पे रखनी है। ऐसे यहाँ 42 से 44 आएगा, यहाँ 44 से 46 आएगा, यहाँ 46 से 48 वाले आएंगे, यहाँ 48 से 50 वाले आएंगे और यहाँ 50 और 52 के बीच वाले आएंगे। तो ये तो मैंने क्लास इंटरवल बना लिया। अब मुझे निकालनी है फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी का मतलब ये है कि वो बच्चे जो 0 से 38 के बीच में हैं, तो ऐसे यहाँ कितने बच्चे हैं, यानी जिनका वज़न 0 से ज़्यादा हो और 38 से कम हो, तो ऐसे तो यहाँ 0 बच्चे हैं। अब 38 से 40 तक वाले कितने बच्चे हैं, देखिए यहाँ पे जो भी ये बच्चे हैं, ये जो 40 हैं, ये सारे के सारे लेस देन जो 40 जो बच्चे हैं ये 3 हैं। तो 38 और 40 के बीच में तो ये 3 ही हो गए, क्योंकि इससे कम वाला तो कोई बच्चा है ही नहीं, 0 है। तो यहाँ पे 3 में से 0 माइनस करेंगे तो 3 ही आएगा, क्योंकि जो ऊपर वाले बच्चे हैं ना ये, ये तो ऑलरेडी 38 से कम के ही हैं। यहाँ लेस देन 42, 42 से कम वाले वजन के बच्चे 5 हैं। अब हमें लेने हैं वो बच्चे जो 40 और 42 के बीच में आते हैं। तो ये जो 3 हैं ये इसमें इन्वॉल्व नहीं होंगे, क्योंकि ये तो दूसरे ग्रुप के हो गए। तो इस ग्रुप में कितने आएंगे वो पता चलेगा 5 में से 3 माइनस करके, यानी कि 2। अब इसी तरह से हम हर बार अगले में से पिछला माइनस करके यहाँ का पता चल जाएगा।
अब नाइन में से जब फाइव माइनस कर देंगे तो यहाँ का पता चल जाएगा four, nine minus five four. यहाँ फोर्टीन में से नाइन माइनस कर देंगे तो इसका पता चल जाएगा फाइव। यहाँ थर्टी टू में से पहले ये करेंगे, ट्वेंटी एट में से फोर्टीन माइनस करेंगे तो इसका पता चल जाएगा फोर्टीन। या थर्टी टू में से ट्वेंटी एट माइनस करेंगे तो इसका पता चल जाएगा फोर। थर्टी फाइव में से थर्टी टू माइनस करेंगे तो इसका पता चल जाएगा थ्री। इस पे आपको थोड़ा ध्यान देना, ये इस तरह से समझाया जाता है कि जैसे कि यहाँ लेस देन फिफ्टी टू है, लेस देन फिफ्टी टू थर्टी फाइव बच्चे हैं, और लेस देन फिफ्टी, लेस देन फिफ्टी टू थर्टी फाइव बच्चे हैं और लेस देन फिफ्टी थर्टी टू बच्चे हैं। तो इस ग्रुप के अंदर यानी फिफ्टी से फिफ्टी टू के अंदर कितने होंगे, जो इनका डिफरेंस है वही तो होंगे, क्योंकि ये वाले तो ऊपर के ग्रुप में आ गए। तो हर बार जब भी आप सी एफ से फ्रीक्वेंसी बनाएंगे इस वाले टाइप में, तो अगले में से पिछले को माइनस करेंगे तो सामने वाला आ जाएगा। तो फ्रीक्वेंसी आ गई, क्लास इंटरवल आ गया। अब हमें निकालना है मीडियन। मीडियन निकालने के लिए हम ये मिड वैल्यू जो होती है, जो लगभग बीच की होती है, जिसे हम एन अपॉन टू देते हैं, इस पे ध्यान देते हैं। 17.5, 17.5 को हम क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी में देखेंगे कि ये कहाँ पर लाई करेगा। देखिए जीरो पे नहीं आएगा, थ्री पे नहीं आएगा, फाइव पे नहीं आएगा, नाइन पे नहीं आएगा, फोर्टीन पे नहीं आएगा, ट्वेंटी एट पे 17.5 लाई कर सकता है। इसे ऐसे समझ सकते हैं कि 28 वाला हमें 17.5 दे सकता है, 14 वाला नहीं दे सकता। हमें जस्ट वो लेना है जो छोटे से बड़ा हो, तो 28 को लेंगे हम और इसको इस तरह से मार्क कर देंगे, ये बन जाएगी मीडियन क्लास। अब इसी क्लास में से मुझे ये सारी चीज़ें मिलेंगी जो यहाँ पे फॉर्मूले में लगनी है। इसके अंदर ये जो मेरा लोअर लिमिट है, क्लास इंटरवल की लोअर लिमिट है, ये मेरा एल हो जाएगी। तो फॉर्मूले में एल की जगह भरना है 46 प्लस एन बाई टू हम निकाल चुके हैं 17.5 माइनस सी एफ। सी एफ वो होती है जो सी एफ की लाइन में मीडियन क्लास से जस्ट ऊपर वाली फ्रीक्वेंसी होती है। ये मीडियन क्लास हुई ना, इससे जस्ट ऊपर वाली जो फ्रीक्वेंसी है ये सी एफ की जगह भरी जाती है। यहाँ पे सी एफ होगा 14 अपॉन में फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी वही होती है जो मीडियन क्लास की फ्रीक्वेंसी वाले बॉक्स में आती है। तो मीडियन क्लास ये है, इसमें फ्रीक्वेंसी में यहाँ 14 आ रहा है तो यहाँ 14 ही आएगा।
और इनटू में हाइट, हाइट वो होती है जो क्लास इंटरवल के बीच का गैप होता है, वो यहाँ पर 2 है। बस इसे सॉल्व करते हैं तो 46 आया प्लस 17.5 से माइनस किया 14, तो 3.5 आ गया, अपॉन में 14 इंटू में 2, यहाँ 46 प्लस इसको मल्टीप्लाई कर दूँ तो ये 7 आ गया, 7 अपॉन 14, यहाँ 46 प्लस ये कट के आ गया, कट के हाफ आ गया ये, और इसे मैं अगर डेसिमल में लिखूंगा तो 0.5 आएगा, ये हाफ हो गया ना, इसको जब प्लस करूंगा तो 46 और पॉइंट और ये 5, तो ये मीडियन आया 46.5। तो मैंने मीडियन को फॉर्मूले से भी निकाल दिया, तब भी ये 46.5 आ रहा है, और जब हम ग्राफ से कर रहे हैं, जब ओजीव बना के हम मीडियन निकाल रहे हैं, तो भी ये 46.5 आ रहा है। तो इसको हमने वेरीफाई भी कर दिया। तो इस वीडियो में बस इतना ही क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।